हेलो गैज, मेरा नाम है वैसर मैप का वेल्कुम करता हूँ अपनी यूट्यब चैनल फो पिकपर्ड तो गैज आज का मरा टॉपिक है हाउ टू फिक्स लैप्टॉप कीबोर्ड और अटो प्रैसिंग तो गैज बहुत ही असान है तो आईए शुरू करते हैं तो गैज इसके लिए शिंपली अपने स्बींड पे राइट को करना है और यह हरा आप और आप सेंट दीवाइस मैंजर की chan सेंप्ली डिवाइस मेनेजर पर क्लिक करें ना यहां पर पॉप्शन देखते हैं कीबोर्स सो सिंप्ली इस ऑप्शन को एक्स्पैंड करें ना यहां पर आप अपने कीबोर्ड का ड्राइबर देखते हैं सो सिंप्ली हम इस ड्राइबर को अपडेट करेंगे सो इसको अपडे ब correction सक्टेंब एंभार क्लिक गरेण झाय आपर पोर्षेन इस नो आपर आपने संप्यक्लिक कर ना लगे हर नेय। नेपक्र मे वांडमेड भी स्टेंटों उनुस्थ वर दियुक्छिक कर ने ब वरॉडरर ट वे खर वित симWH क्लिक टृडरेण hon राई ऑल दो करें आर शें towards Korean ज्यू च्थीन प्लेट किस्ट छी तेंस फ्सक्थफुलीए टेंस मिंड़ी रे स्ट्नीकोट क्यों स्टलिंड जूब कुछ थे हैं रहने हैं यह दो स 만पाट subjected changes to take effect so do you want to restart your computer now so simply have a yes click on it so get us about the problem fix or again like another after problem fix near this is simply object built-in keyboard use कर सकते हैं so keyboard access करने के लिए simply आपने यहां पर टास्बार पर राइट लिक करना है और यहां पर पॉस्चिन देश्टें टास्बार सेटिंग्स इस पर क्लिक करें नश्टोल डाउन और यहां पर पॉस्चिन देखते हैं तरन system icons on और off तो simply इस पर क्लिक करें और गयज यह देखें touch keyboard so simply यहां पर अब भी off है तो इसे on कर दें और इसके बाद इसे formative लगी होगी so guys अगर आपको यह वीडियो इच्छे लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल 4P को सब्सक्राइब करें